वेलकम टू पनेशिया आजकल आज हम डिसकास करने वाले हैं 1st January to 7th January के करांटरफेस के बारे में तो चलिए देखते हमारी आज की 1st News क्या कहती है जिसके लिए 19,744 करोड का Union Cabinet में Approval हो गया है तो चलिए आएए देखते इसके बारे में हमारे रपस क्या डीटेल है कि जो हम आज fuels यूज कर रहे हैं जो non-renewable है हमें उनको renewable में change करना है चाहिए वो solar energy है तो उनमें से ही एक चीज है hydrogen तो hydrogen mission के अंडर हम कोशिश कर रहे है hydrogen के उपर shift करने से जिससे काम carbon emissions होंगे और हम non-renewable resources को जादा consume नहीं करेंगे तो इसके लिए initial outlay है 17,490 crores का जिसकी आगे division की गई है तो इस division में 400 crores है research and development के लिए 388 crores है other components में तो strategic interventions for green hydrogen transition जिसको site program बोला जा रहा है तो green hydrogen में जो transition करने का जो program है उसका नाम है site very important for exam point of view next हम बात करते हैं systematically important banks के बारे में पिछले साल भी यही 3 banks को declare किया गया था RBA की तरफ से और इस साल भी same banks को इस category में रखा गया है वो 3 banks है SBI, HDFC and ICICI तो वैसे भी आपको पता है कि यह 3 banks हमारे देश के लिए कितने important banks है तो इन banks को बोला जाता है too big to fail banks कि यह कभी भी fail नहीं हो सकते तो यह तीनों banks जो है यह हमेशा से हमारी इस category में रहे हैं तो इन में से जो ICICI and HDFC है उनको रखा गया है bucket 1 में और SBI को रखा गया है bucket 3 में आगे में बात करते हैं शेंगिन countries के बारे में जिसमें अब total members 27 हो चुके हैं तो recent जो country उसका member बनी है वो country है क्रोश्या very very important point तो शेंगिन countries basically group of European countries है जिसमें आपको एक country से दूसरी country में जाने के लिए passport की जरुरत नहीं है तो उन countries में अब country क्रोश्या भी है क्रोश्या में किसी ने जाना है तो उसको एक special license की जरुरत नहीं है अगर उसके पास European Union का passport है तो क्रोश्या की जो अब तक करन्सी थी उसका नाम था कुना और कुना करन्सी को उन्होंने अबॉलिश कर दिया है और उन्होंने यूरो को अडॉप्ट कर लिया है तो European Union का पार्ट बना था क्रोश्या in 2013 और इसे बोला जा रहा है कि क्रोश्या का जो टूरिजम सेक्टर है वह उनका बहुत बड़ी इंडस्ट्री है तो उनकी जो टूरिजम इंडस्ट्री है वह इससे बहुत जादा प्रमूट हो जाएगी फॉस्ट लपीज नेबल जन स्मोक फ्री स्टेट ऑफर कंट्री जो डिक्लियर हुई है हिमाचल प्रदेश तो हिमाचल प्रदेश में एक प्रोग्रम लांच किया गया था जिसका नाम था हिमाचल ग्रहिनी सुविधा योजना जिसके अंडर उनको LPG Cylinders प्रोवाइड करिये जा रहे थे जो अभी डिपेंड कर रहे थे को वुड के ऊपर या अपने किचन के लिए उनके पास LPG Cylinders नहीं थे तो उस चीज को वालिश करने के लिए यह प्रोग्रम लांच किया गया था जिस प्रो हिमाचल परदेश की कापिटल कौंसी है दस्रिमला इस अपिटल फर समर्स धरम शाला फर विंटर हिमाचल परदेश गवर्नर का नाम है राजीन दार लेकर आगे हम बात करते हैं आए फ के वेस्टन एर कमांड के बारे में जिस कमांड को भी टेक ओवर किया है एर मार्शल इसके बारे में हमारे पास क्या दीटिल है तो 1st of January 2023 से उन्होंने इस कमांड को संभाला है इस ग्राजवेट फ्रम नाशनल दिफेंस अकेडमी पूने और वस कमिशन आइफ इन फाइटर पाइले इन जून 1985 से वो हमारे इंडियन एर फोस में काम कर रही है और इस रेसिपि किया है एर मार्शल एस प्रभाकरन और एस प्रभाकरन भी बहुत जादा लंबे वक्त के लिए उन्होंने इस कमांड को संभाला हुआ था और अब वो रिटायर हो गए है और उनकी जगा ली है पंकज मोहन सिनहा जी ने तो 1st of January को मनाया जाता है as a DRDO's Foundation Day तो इस दे को क्या किया गया था हमारे प्राइम मिनिस्टर हमारे प्रेजिडेंट गए थे डिया जी ओफिस में वहां पर अपीज अबदुल कलाम जी का स्टैचू है पहले उन्होंने वहां पर फ्लोरल ट्रिब्यूट पे किया था उनको इसके इलावा वहां पर दो बुक्स रिलीज की गई ह तो DRDO के जो हेड़क्वाटर्स हैं वहन डियाद को बहुत इंप्र नुग्जेशल के बारे में वह आपके लिए बहुत important role play करती है तो BCCI ने अभी new selection criteria appoint किया है उसमें दो ऐसे test है जिनका नाम आया है सबसे पहले test आता है जिसका नाम है DEXA, DEXA को हम bone density test भी बूल सकते हैं इसमें x-ray technology के through bone की strength को measure किया जाएगा तो जिस भी player को Indian team में as a player पहले उसको is DEXA test में qualify करना पड़ेगा उसकी bone density अच्छी होनी चाहिए इस बर हमने देखा है कि cricket matches हुए है उसमें इंडियन players की कितनी बुरी हालत हुई है बाद में most of them were injured by the end of the match तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए इस criteria को लाया गया है और जो दूसरा test है उसका नाम है यो यो test जो कि एक fitness test है उस fitness test में आप you have to run back and forth between two cones placed for 20 meters apart तो 20 meters अपार दो cones रखे जाएंगे आपको back and forth उसमें रन करना है to check your fitness and endurance तो यह दोनों टेस्ट वैसे भी अगर हम सोचें तो बहुत important होते हैं first of January से हमारी central government ने announce की है एक new integrated food security scheme for 2023 तो integrated क्यों है क्योंकि दो schemes को इसके अंडर सब्सियूम किया गया है वो दो schemes कौन सी है food subsidy to FCI for NFSA and food subsidy for decentralized procurement तो यह जो scheme 2023 के लिए release की गई है इस scheme में 81.35 crore beneficiaries जो आते हैं हमारी national food security act के अंडर उनको free of cost food grains दिये जाएंगे तो वो जो beneficiaries हैं वो अंटियोद्या नियोजना के अंडर भी आते हैं और प्रियारिटी household persons है तो यह जो scheme है यह fulfill करेगी हमारे प्राइम मिनिस्टर का जो vision है जिसका नाम है वन नेशन वन प्राइस एंड वन राशन तो वन राशन कार्ड तो पूरे इंडिया में सिरफ एक ही राशन कार्ड बनेगा state wise नहीं होगा तो हमारे जो राशन shops होती हैं जिनको हम public distribution system के अंडर लेते हैं तो वो राशन shops ही food grains free में प्रोवाइड कराएंगी इस साल और पूरे ओल ओवर इंडिया आज वन नेशन यह scheme applicable होगी इस नौट अप्लिकेबल स्टेट वाइस बलकि अट नाशन लेवल नेक्स्ट वी हाव वर्ल्ड हैबिटेट अवार 2023 जो दिया गया है नियुक एजया चिह वैरे जो स्टेट और उनका जो मिश्ट इसका नाम है जागा मिशन तो यह जो बैसी कली मिशन है इससलम अपग्रेडेशन और ISA government ने रिसेंटी प्लेज किया है कि उनके स्टेट में जितने भी अवैलेबल स्लम्स हैं जितने भी स्लम्स प्रेजन में उनको खतम कर देंगी और उन स्लम के रहने वाले लोगों को हाउस प्रवाइड कर आए जाएंगे तो इस मिशन को देखते हुए उनको वर्ल्ड हैबिटेट मिशन अवर्ड फोर 2023 दिया गया है very very important news for this week कि Ministry of Home Affairs ने एक high-end committee बनाई है जो committee देखेगी सिरफ लदाक एरिया के ऊपर so very important for every exam point of view कि लदाक में जो उनकी land security है उनकी employment इन दोनों मुद्धों को देखने के लिए उसको परकने के लिए वहाँ पर एक committee बनाई गया है कमेटी किसने बनाई है Ministry of Home Affairs चली देखते हैं इस हेड़ेट बाइट मिनिस्ट्री ओफ स्टेट नियानंद राइव इंपॉर्टन कमेटी को हेड कौन कर रहा है तो लडाक के जो लेफटिन गवर्नर हैं जो center appointed होते हैं आरके माथूर हैं प्रेजिन में वो भी इस कमेटी के member है जैसे मैं आपको अभी बताया इसके इलावा इस रीजन का जो अपना एक language है जैसे आपको पता है लडाक की अरिया में काफी तिब्बत का influence देखने को मिलता है तो उस चीज को preserve करने के लिए भी कमेटी काम करेगी इंक्लूसिव डवल्पमेंट भी उसका एक perspective होगा इन लास्स इंग इस इस इशुज रेटेट तो इंपावर्मेंट ओफ लडाक और्टनॉमस हिल डिस्ट्री कांसल ओफ ले एंड कारगिल तो ले और कारगिल के अरिया म की जो कांसल है उनको प्रोटेक्ट करने का भी ये क लाम करेगा तो इस कमेटी की जो भी रिपोर्ट होगी वो भी आपके हर एक्जाम के पॉइंट ऑफ यू से पेरी इंपोर्टन रिपोर्ट होगी Ministry of Ayush के अंडर हमारे दो prominent institutions आते हैं जनमें से फॉर्स का नाम है National Commission for Indian System of Medicine and दूसरे का नाम है Central Council for Research in Ayurvedic Science तो ये दोनों इंसिट्यूट्स ने मिल कर एक प्रोग्राम लॉंच किया है जिस प्रोग्राम का नाम है स्मार्ट तो इस प्रोग्राम के अंडर ये बूला गया है कि हमारे देश में जितने भी आयरवेदिक इंस्सिचंव कर सकते हैं r&d में तो जो भी इंस्सिटीशं जिनको लगता है कि वह संच रिसेंड डिवल्पमेंट में contribute कर सकते हैं वह स्मार्ट प्रोग्राम के अंडर प्रोग्राम कर सकते हैं जो फिर हमारी आयूश मिनिस्ट्री के अंडर रीawat करने काम करेंगी नेक्स्ट वी हाव इंडियन ओवर्सीज बैंक निव एंडी और सीओ गेंवरी इंपोर्टन इफ गोईंग फॉर इनी बैंकिंग ग्जाम और इससी अगर किसी बीजाम के लिए तो यह आपके लिए बहुत इंपोर्टन नीव्स है इंडियन ओवर्सीज बैंक के जिनका नाम है अजे कुमार श्रिवास्तव तो पहले वो लाहबाद बैंग में काम कर चुके हैं 27 साल के लिए उसके बाद उनको यहां पर पॉइंट किया गया था एग्जेकिटिव डारेक्टर और अब उनको प्रमोट करके MDN CEO बना दिया गया है hydrogen blended PNG project start operation in Gujarat तो NTPC जो कि Gujarat में situated है वहां पर hydrogen blending का project शुरू हो गया है और उसकी first supply भी हो चुकी है तो hydrogen blending में अभी वो 5% blending कर रहे हैं जिसको increase करने का motive है 18% तक लेके जाने का तो इंडिया की यह first green hydrogen blending operation है जो कि supply करती है piped natural gas और NTPC is situated in Gujarat very important then we have the project is a joint effort of NTPC and Gujarat gas तो दो companies का यह joint effort है इसका foundation stone है वो ले किया था हमारे Prime Minister ने in 30th of July 2022 तो 6 महीने में यह बन के तयार हो गया है और यह जो provide कराएगा natural gas supply H2NG natural gas to households of Kawas Township at Surat तो सूरत का जो Kawas area है उस area में यह अभी hydrogen blended natural gas को supply करने वाला है और इसी से related हमने आज ही news की थी national hydrogen mission के बारे में जिसकी funding अभी अप्रूव हुई है मारी union cabinet के बारे में तो इस साल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टन होगा देखना कि hydrogen के मामले में हमारा देश की स्पेस पर प्रोग्रेस कर रहा है सुखाश्रे सहायता कोश तो वेरी इंपॉर्टन नेम और यह कौंसी स्टेट में इस्टेब्लिश किया गया है हिमाचल प्रदेश में तो कोश बेसिकली एक फंड को बोला जाता है तो हिमाचल प्रदेश में एक फंड बनाया गया है 100 करोड का for the destitutes in the state तो इस fund के अंडर जो भी students institute है उनको educational में facility प्रवाइड कर आए जाएगी इसके अलावा उनको pocket money भी government देगी जो students afford नहीं कर सकते तो इसके अंडर जो 40 Congress MLA's हैं उनको ये अरज किया गया है कि वो अपनी जैनुवरी की first salary होगी उसमें से 1 लाक रुपीज इस fund में contribute करें और सभी Congress MLA's ने उस चीज़ के लिए agree भी किया है चीफ मनिस्टर ने अरज किया है कि बाकी भी जतने parties के MLA है उनको भी बोला गया है कि आप भी इस fund में contribute करने की कोशिश कीजिए आगे हम बात करते हैं first woman officer to be operationally deployed in स्याचन तो यहाँ पर एक और इतिहास लिखा गया है एक और हमारी बहुत बहुत बहादुर जवान की तरफ से जिनका नाम है Captain Shiva Chauhan तो पहली बार एक woman officer को deploy किया गया है स्याचन की एरिया में आपको पता है कि वो कितना हमारे लिए strategically important भी ह आगे हम बात करते हैं वहाँ पर हमारे इंडियन साइन्स का होगा तो यहाँ पर इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि कैसे कंडिशन में वहाँ पर हमारे सोल्जर्स सर्वाइब करते हैं आगे हम बात करते हैं 108 इंडियन साइन्स कांग्रेस के बारे में जिसको इनॉग्रेट किया है मारे प्राइम मिनिस्टर जी ने वर्चुली तो यह 108 एटेशन है यह होने वाली है नागपूर महराश्या भी प्रेजन में चल रही है 2nd से लेके 7th of January तक यह होने वाली थी तो यह राश्टर सांथ महराज नागपूर उनिवरस्टी में होने वाली है तो यहां पर दो मुद्धे उठाए गए है एक तो है सिस्टेनिबल डिवेल्प्मेंट और दूसरी चीज है वमेन इंपावर्मेंट मध्य परदेश में रिसेंटल अभी लाँच हुआ है रिजिदेंशिल लैंड राइट स्कीम तो यह उनके चीफ मनिस्टर जी ने अभी रिसेंटल लाँच किया है तो जिन लोगों के पास मध्य परदेश में अभी लैंड नहीं है घर बनाने के लिए उनको फ्री लैंड प सेलेक्टिड बेनिफीशरी जारी को नहीं मिलेगा जो उनको लगेगा की लोडबंध है उनको वो लैंड की राइट जो है वो प्रोवाइट कराएंगे नेक्स देनीज वी हाव इट राइट स्टेशन तो अब तक हमारे देश में चे स्टेशन को इट राइट स्टेशन की देने वाले हैं जिन्स्टेशन में अच्छी हाइजन एक फिसलिटी य और उनकी जो सर्विस है वो अच्छी से काम कर रही एं तो अभी सेवन्त जो यहां पर सेशन डीकले हुआ है वो है वारानिसी का स्टेशन इससे पहले जो मारे स्टेशन से तेशन को है Aranand विहाग चत्रापती शिवाजी विच फॉम्बई मुंबई सेंट्रल रेल्वे स्टेशन वदोद्रा का रेल्वे स्टेशन चंडिगर्ड और भॉपाल एंड सेवंथ वी हाग वारा नसी आगे हमारे पास है डिजिटल इंडिया ओवर्ट्स फॉर 2022 तो यह देने वाले हमारे प्रेजि को सकती है जिसने अच्छे से डिजिटल इंडिया को फॉलो किया है यह कोई प्राइवेट कंपनी भी हो सकती है कोई स्टेट भी हो सकती है तो उनके यह उनको यह अवार्ड दिये जाएंगे तो आप सब लोगों ने शायद सुना भी होगा पोलर प्रीत के बारे में तो इनको काप्टन हर्पी चंडी के नाम से और पूलर प्रीत के नाम से भी जाना जाता है तो आप सबने भी न्यूज में सुना होगा सिंदुताई तपकाल जिनको मदर ऑफ औरसंस बूला जाता था पूरेदेश की मां बूला जाता था शी रिसेंटली पास्ट वे तो शी वस तो सिरफ मदर ही नहीं शी वस इवन ग्रांड मदर तू मेनी ऑफ दी ओर्फून तो हमारी जो आयूश मिनिस्ट्री है उसने अभी रिसेंटली इंटरनाशनल योगा कैडमी का फांडेशन स्टोन रखा है तो हमारे जो यूनियन आयूश मिनिस्टर है ही सर्बानन सोनोवाल तो इस इनिवर्स्टी के इलावा 75 करोड के और भी प्रोजेक्ट उन्होंने लॉंच किये हैं जो आयूश के साथी रिलेटेड हैं जो हायरुवेदी को ही प्रमोच करने वाले हैं तो ये जो इंटरनाशनल योगा कैडमी है ये होने वाली है हाइद्राबार तयलंगाना ने तो दोस्तो ये थे आपके जैनुवरी फॉस्ट वीक के करन्ट अफेर्स बने रही है मारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर थैंक यू पनेशिया ट्यूटर लाया है एक एजूकेशन प्लाटफॉर्म जहां पर अलाग अला कोर्सेस जैसे की IAS, PCS, UGC NET, SSC और बैंकिंग एक्जाम्स के लिए ओनलाइन और ओफलाइन क्लासेस की सुविधा उपलब्त है कॉम्प्रेहेंसिव कवरेज अफ अल दीस सब्जेक् अप्टिट्यूट का टापिक दापिक दाइस ब्लड रिलिशन अंकल्स ओनली डॉटर ही तुक दो त्रोन तो जो थ्रोन पे एम्परार बैते थे वोगने साथ ले गए कोहिनों दाइमेंड देवर्ट फेमस कोहिनों दाइमेंड वोगल ट्रेजरी से ले गाई फिर आया एक MCQs साथी साथ, Comprehensive Mock Tests So, join Panesia Tutor for your successful and bright future